अगर आपने इसको एक बार खा लिया तो आप इसके फैन हो जाएंगे, दूसरा पीस जरूर उठाएंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं गुजरात के बहुत ही प्रसिद्ध और स्पेशली त्योहारों के लिए स्पेशल बनाई जाने वाली, जो मुंह में जाते ही घुल जाती है और इतनी स्वादिष्ट होती है कि जो खाए बस खाता रह जाए। सॉफ्ट, नरम, मुलायम और दानेदार thabdi peda मिठाई, जिसे हम kathiyawadi peda भी बोलते हैं, गुजरात की बहुत ही प्रसिद्ध मिठाई है। ना कोई घी, ना मावा, ना चाशनी, ना मिल्क पाउडर, ना कंडेंस मिल्क, ना कोई मलाई। सिंपल सरल वाली दो चीजें और जो मिठाई बनेगी वो तो इतनी टेस्टी और इतनी शानदार कि मेहमान आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल cookwithparul को सब्सक्राइब करना ना भूलें। kathiyawadi peda बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर आप रखिए एक भारी तले की कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच पानी, जिससे कि जो दूध है तले में चिपके नहीं। अब इसमें डालेंगे एक लीटर दूध। सिंपल जो आपके घर में रोज में दूध आता है इस मिठाई के लिए बस वही चाहिए। अगर आपके पास फुल क्रीम या फुल फैट मिल्क है तो बहुत ही बढ़िया। तो एक लीटर दूध चाहे तो कच्चा या उबला हुआ, कैसा भी आप ले सकते हैं। और दूध में मीडियम हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे। ये मिठाई बनाना बहुत आसान है, कोई भी इसको तैयार कर सकता है। सबसे अच्छी बात, एकदम शुद्ध मिठाई, जिसके लिए ना तो आपको बाजार से कोई मावा लाना पड़ेगा, ना कोई मिल्क पाउडर, ना कोई मिल्क मेड, ना कोई कंडेंस मिल्क आपको डालना है और ना ही कोई चाशनी वगैरह का झंझट है। सिंपल, सरल, बेहद स्वादिष्ट मिठाई। ये मैंने ली है एक कप चीनी। वजन से बोलूं तो लगभग दो सौ तीस ग्राम के करीब चीनी है। जैसे मैंने यहाँ चीनी ली है, आप चाहें तो देसी खांड या मिश्री भी ले सकते हैं। यहाँ हम क्या करेंगे, इसकी आधी चीनी अलग निकाल कर रख लेंगे। वो मैं बताऊंगी आपको कि इसका हमें क्या करना है। तो ये लीजिए, आधी चीनी मैंने निकाल ली है, आधी हमारी बची हुई है। तो इसका इस्तेमाल करेंगे अभी दूध में, इसको अभी अलग रखेंगे। और ये देखिए, दूध में एक उबाल आ गया है। तो बस इस स्टेज पर जो अभी हमने चीनी आधी बचाई है ना, वो इसमें हम डाल देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए चीनी को बिल्कुल बढ़िया से मेल्ट होने देंगे। Thabdi peda बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है फिटकरी, जिसे हम इंग्लिश में एलम बोलते हैं। बहुत ही इजीली आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर, जनरल स्टोर, सुपर स्टोर, कहीं भी ये मिल जाएगी। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो यहाँ पर हमें चाहिए आधा छोटी चम्मच फिटकरी का पाउडर। तो मैंने पहले ही इस तरह से फिटकरी को क्रशर में कूट लिया है और कुछ इस प्रकार का पाउडर तैयार कर लिया। और ये देखिए, चीनी बिल्कुल बढ़िया से घुल गई है। मैंने दो मिनट दूध को मीडियम हाई फ्लेम पर और पका लिया है। इस स्टेज पर अब आप फ्लेम को कर दीजिए बिल्कुल लो। और जो भी हमने फिटकरी पीस के रखी है ना, इसमें से आधा छोटी चम्मच फिटकरी लेंगे और लो फ्लेम पर फिटकरी इस तरह से दूध में डाल देंगे और डाल कर कर लगातार चलाएंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि दूध कर्डल हो जाएगा, यानी दूध फटने लगेगा, छेना जैसा इसमें आपको दिखाई देगा। अगर आधा छोटी चम्मच फिटकरी से आपका दूध ना फटे, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आपने पैकेट का दूध लिया है या क्वालिटी कैसी है, तो थोड़ा सा फिटकरी आप और डाल सकते हैं। यहाँ पर अब जैसे मैंने ये फिटकरी का यूज किया है, आप चाहें तो नींबू का रस से भी कर सकते हैं, पर नींबू का रस आपको डायरेक्ट नहीं डालना है, वरना क्या होगा कि पेड़ा पूरा खटास पर आ जाएगा। आप एक छोटी चम्मच नींबू का रस लीजिए और उसमें तीन छोटी चम्मच पानी मिलाइए। उसके बाद धीरे धीरे आप नींबू का रस डालते जाएं और चलाते जाएं। उस तरह से भी आप दूध से छेना तैयार कर सकते हैं। और देखिए मेरे चलाते चलाते आप देख सकते हैं कि दूध में बढ़िया दाना पड़ गया है, यानी कि बढ़िया से छेना अलग हो रहा है। बिल्कुल इसी तरह से आपको तैयार करना है। जो हमारा पेड़ा है उसकी खास बात ये होती है थाबड़ी पेड़े की, बहुत ही दानेदार होता है, मॉइस्ट और सॉफ्ट होता है, नरम एकदम, कि जैसे आप मुंह में रखें एकदम घुल जाए। और अभी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बढ़िया से छेना अलग हो गया और पानी अलग। इसको हमें यहाँ तब तक पकाना है जब तक कि जो क्वांटिटी है, यानी जो ओरिजिनल क्वांटिटी आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल आधी ना हो जाए। यहाँ पर हम पानी को हाई फ्लेम पर ही सुखाएंगे, वरना क्या होगा कि जो पनीर है वो चुई सा हो जाएगा, इसलिए आप इसको हाई फ्लेम पर ही पकाएं। और ये देखिए आप देख सकते हैं कि ओरिजिनल क्वांटिटी से हमारा मिक्स लगभग आधा हो गया है, पानी काफी सूख गया है। तो बस इस स्टेज पर जब पानी पूरा ना सूखा हो, फ्लेम को लो कर देंगे। दूसरी गैस पर लो फ्लेम पर चढ़ाएंगे एक पैन को और पैन में हम डालेंगे हमारी आधा कप बची हुई चीनी। बस इस तरह से स्प्रेड करते हुए, फैलाते हुए चीनी को आप डाल दीजिए। बिल्कुल भी चीनी में चम्मच नहीं चलाएंगे, फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और अभी ना पैन हिलाएंगे। जैसे ही चीनी मेल्ट होना यानी कि घुलना स्टार्ट होगी, उसके बाद ही हम पैन को हिलाएंगे। हमें यहाँ पर चीनी को करना है कैरामलाइज्ड, जिससे कि जो पेड़े हैं उसकी स्पेशलिटी यही होती है, इसका कैरामलाइज्ड टेस्ट और उसका कलर बेहतरीन आता है पेड़े में। और ये देखिए चीनी ने मेल्ट होना शुरू कर दिया है, फ्लेम बिल्कुल लो है और इस स्टेज पर बस सिर्फ पैन को इस तरह से हिलाइए जिससे कि पूरी चीनी मेल्ट हो जाए। और याद रखिए यहाँ पर हमें बिल्कुल भी चीनी को ओवर कुक नहीं करना है, बस इतना कि हल्का सा कलर आ जाए और चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए, वरना क्या होगा अगर आप इसे ज्यादा डार्क कर देंगे तो जो पेड़े हैं उनमें कड़वाहट आ जाएगी। और ये देखिए चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है, कैरामलाइज्ड हो गई है, प्यारा सा कलर दिख रहा है। तो बस गैस को बंद करेंगे। लो फ्लेम पर जो हमारा पनीर तैयार हुआ है, इस तरह से छेना तैयार हुआ है, अपनी क्वांटिटी से लगभग आधा है। इस स्टेज पर कैरामलाइज्ड शुगर थोड़ी थोड़ी डालेंगे। एकदम से इसमें बबल आएंगे, थोड़ा दूरी से करें और फ्लेम को लो रखें और मिक्स करते जाएंगे। शुरुआत में थोड़ा आपको लगेगा कि चीनी जम सी रही है, लेकिन गर्माई से धीरे धीरे करके ये पूरी छेने के साथ मिक्स हो जाएगी। यही वो स्पेशलिटी है जो पेड़े को देती है जबरदस्त टेक्सचर, कलर और टेस्ट। और अच्छे से बस इस तरह से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आ गया है, कैरमलाइज्ड, टेस्ट भी बेहतरीन आएगा। अब मीडियम हाई फ्लेम पर इस तरह लगातार चलाते हुए जो आप इसमें पानी देख रहे हैं उसको भी हम सुखा लेंगे। बहुत ही जल्दी ये हमारा पेड़ा तैयार हो जाएगा। बहुत ज्यादा ड्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये पेड़े बहुत ही मॉइस्ट और सॉफ्ट होते हैं, एकदम दानेदार। तो बिल्कुल इसी तरह बनाइएगा, बस थोड़ा सा और इसको पका लेंगे। इसी स्टेज पर फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर।
अच्छे से कर देंगे मिक्स। मतलब ये kathiyawadi peda इतना फेमस है, त्योहारों पर स्पेशली बहुत ज्यादा डिमांड में रहता है। आप इसे बनाकर देखिएगा क्योंकि इसके अंदर आपको मथुरा के पेड़े का, छेना पेड़े का, छेने की मिठाई का, मिल्क केक का सारे फ्लेवर आएंगे। और ये देखिए काफी सॉफ्ट और दानेदार हमारा thabdi पेड़े के लिए मिक्स तैयार हुआ है। ये देखिए किस तरह से ये कढ़ाई को छोड़ रहा है। बहुत ज्यादा इसको नहीं सुखाएंगे क्योंकि ठंडा हो जाने पर यह और भी ज्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो बस इस स्टेज पर गैस को कर देंगे बंद। और बढ़िया सी देखिए शाइन भी दिख रही है, घी छोड़ दिया है मिक्स ने। आपने देखा कि इसको बनाने के लिए हमें घी तक का इस्तेमाल नहीं करना पड़ा है, इतनी बढ़िया मिठाई और यूं ही सिर्फ दूध और चीनी से तैयार हो गई। थोड़ी देर तक मिक्स को इसी तरह चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। ये देखिए ऐसे ही पता चल रहा है कितना जबरदस्त दानेदार हमारा मिक्स तैयार हुआ है, बेहतरीन। एक प्लेट इस तरह थाली लेंगे और हल्का सा घी लगाकर कर लेंगे ग्रीस, और ग्रीस प्लेट पर इसको पूरा ट्रांसफर कर लेंगे।
Perfect, perfect.
और मिक्स को बस इस तरह से पूरी प्लेट पर फैला देंगे जिससे कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। छूने लायक जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसके इजीली पेड़े तैयार कर सकते हैं। चाहे तो आप बर्फी वाले ट्रे में डाल करके इसको जमने के लिए रख सकते हैं और बर्फी की तरह भी कट कर सकते हैं। कितना सुंदर इसका कलर और टेक्सचर आया, एकदम दानेदार। और ये लीजिए हमारे पेड़े का मिक्स बिल्कुल बढ़िया से हल्का ठंडा हो गया है। और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया ये थिक हो गया है। ये देख रहे हैं आप कितना दानेदार और कितना शानदार। तो बस फटाफट से इसके बनाएंगे हम पेड़े। हाथ पर हल्का सा घी लगाएंगे और इसमें से छोटी-छोटी सी इस तरह बॉल लेंगे और हल्के हाथ से बस इस तरह इसके पेड़े तैयार करेंगे। कितने बड़े कितने छोटे आपको तैयार करने हैं उस हिसाब से आप इसका साइज रख सकते हैं। और ये देखिए हमारा बहुत ही शानदार thabdi peda बनकर के तैयार है। दानेदार सॉफ्ट मॉइस्ट आप देख सकते हैं। थोड़ी देर अभी और ठंडा होगा तो ये बिल्कुल बढ़िया सेट हो जाएंगे। अभी हल्के गर्म है इसलिए आपको ये हल्के मुलायम दिख रहे होंगे। और पेड़े को चाहे तो प्लेन रखिए या इस तरह से पिस्ता लगा करके आप गार्निश कर सकते हैं। और सारे पेड़े बिल्कुल इसी तरह से हम तैयार कर लेंगे। जैसे जैसे आप इसको बना बना कर रखते जाएंगे वैसे वैसे ही बिल्कुल परफेक्ट सेट हो जाएंगे। ये देखिए, तो ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे गुजरात के बहुत ही फेमस और सुपर सुपर टेस्टी सॉफ्ट और दानेदार thabdi peda यानी kathiyawadi peda. ये देखिए एकदम बने हैं ना दानेदार। और बनाना कितना आसान, सिंपल सी दो ही चीजों से मिनटों में आप तैयार कर सकते हैं। बाजार से त्योहार पर मिठाई लेने की जरूरत ही नहीं। इस तरह बना करके आप इसे 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल खराब नहीं होंगे। और टेस्ट ऐसा बिल्कुल 4 इन 1 वाली मिठाई है। इसमें आपको मथुरा के पेड़े का भी, मिल्क केक का भी, छेना के पेड़े का भी, दूध बर्फी का भी सारे फ्लेवर मिलेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आज ये गुजरात के फेमस thabdi पेड़े की रेसिपी आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 ढेर सारे वीडियो को लाइक कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड्स के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें और आपके अपने चैनल cookwithparul को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।